आज मैं इस समय खड़ा हूँ सेक्टर बारा रेडिसेन उटल के बाहर यह हमारे ड्राइवर भाई यहां खड़े होते हैं हमेशा गाड़ी लगाते हैं और मैं इनके पास आया हुआ हूँ यह जानने के लिए कि क्या इस काले कानू का यह समर्फन है या नहीं है अलाकि इसका कोई समर्फन तो है नहीं जैसा कि आप लोग सोसल मीडिया के माध्यम से देख रहे हैं पूरे देश में आकार मचा हुआ है द्राइवर भाईयों ने अपनी गाड़ियां खड़ी कर दी हैं वो अपने अपने घर चले ट्रांस्टोर्स जो है उनका बिजनेस में अगर यह कानून जल्द से जल्द वापस नहीं लिया गया तो आने वाले समय में इस देश की जनता को भी इसका असर धेरना पड़ेगा क्योंकि जित्रे भी मालवाहक ट्रक टेम्पू है जो जरुवत की चीजों की सप्लाई करते हैं खाने पीना तूद दवा दवाई वो स तीन तारिक को जंतर मंतर पर एकत्रित होंगे बढ़ चड़ के इस आंदोरन में पक हिस्सा लेंगे भारत के कई राज्यों से ड्राइवर और प्रतिनिदी और संकचन के लोग जंतर मंतर पर आ रहे हैं यह मेरे साथ मेरे भाई है इनका यह ट्रक खड़ा हुआ है करते हैं इसका आप लोग समर्धन करते हैं इसका आप लोग समर्धन करते हैं वापस लोग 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 तो कि Everything पहुचना चाहिए बाहरी से आपकी संख्याही इस कानून को वापिस करवा सकती है और revenue सरकार को जलगा सकती है जिस प्रकार से सांसदों ने इस कानून के लिए टेबल थपतपाई दी मेरा कहना है उनसे कि अब आप ट्रक चलाओ अब आप लोगों की जरूतों का समान करो क्योंकि कोई भी बिल को टेबल थपतपा के आप लोग पास कर देते हैं यह नहीं सोचते कि इस से कि गरीब मजदूर गरीब ड्राइवर के हबारे में क्या होगा आपके तो जो मंतिर जी ने पास कर दिया आप में तो बस टेबल थपतपा देनी है अब आने वाले समय में यह मेंबर आफ पालियर्मेंट ट्रक चलाएं और लोगों की जरूरतों का समान इधर से उधर देखे जाएं नहीं तो इस काले कादम को वापस करें जल से जल जल उख्ता जन्यवार यक्ता नमस्कार जयके